गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, आज हम फीचर की चर्चा करेंगे। फीचर शब्द अंग्रेजी भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ है आकृति, नक्शे, रूपरेखा, विशेषता, व्यक्तित्व। जब कोई लेखक किसी सूचना या समाचार को सजीव और रोचक ढंग से प्रस्तुत करता है कि उसका चेहरा विशेषता पूरी तरह से उभर आए तो उसे फीचर कहते हैं। इसमें कथा शैली, पात्र योजना, मार्मिकता तथा शैली की रोचकता की विशेष भूमिका होती है। अतः Feechar Lekhan का आशय है मनोरंजनपूर्ण समाचार। फीचर में मनोरंजन का स्थान पहला होता है, समाचार और सूचना का दूसरा, परंतु ये दोनों फीचर के अनिवार्य अंग हैं। तो चलिए देखते हैं Feechar लेखक के गुण। Feechar लेखक में कौन-कौन से गुण होने चाहिए? Feechar लेखक में भावना व रस का उद्रेक होना चाहिए, तभी वह प्रभावी फीचर प्रस्तुत कर सकता है। Feechar लेखक को मनोरंजनपूर्ण व चित्रात्मक शैली पर अधिक ध्यान देना होता है। फीचर का आरंभ कलात्मक, उत्सुकतापूर्ण और आकर्षक होना चाहिए। Feechar लेखक के लिए आवश्यक है कि वह तथ्यों के उतार चढ़ाव से भली भांति परिचित हो। Feechar लेखक की निजी शैली व शब्दों का उपयुक्त चयन होना चाहिए। Feechar लेखक को सामान्य वर्ग के लिए लिखना चाहिए। उदाहरण के तौर पर हम चर्चा करते हैं। फीचर का विषय है गुम होती चहचहाट। आकाश को छूती इमारतें, चमकती कारें, फिसलती सी सड़कें, बड़े बड़े मॉल, उन मॉलों में उमड़ती भीड़, लेकिन सभी चुप चुप, हैरान वीरान से। जाने कौन उन्हें यह कहता हो, बोलो नहीं, हंसो नहीं, चलो तो पैरों की आवाज़ ना आए, ठहाके लगाना, गप्पे मारना मना है। कैसे भीड़ में भी अकेला होता जा रहा है आदमी। चारों ओर भागदौड़ तो है, शोर भी है, लेकिन खुशी और उत्साह से भरी चहचहाट नहीं। शहरी सभ्यता में तो शिशु का जन्म भी मौन भाव से होता है, न कोई थाली बजती है न कोई बधाई।
आज मनुष्य ऐसे दम घोटू वातावरण में जी रहा है जैसे वह हंसना भूल गया हो। कैरियर के चक्कर में बच्चा चुप्पी खींच जाता है। धीरे धीरे उसका स्वभाव बन जाता है। होटलों में भी खामोशी छाई रहती है। मानो चम्मच प्लेट टकराने से असभ्यता उजागर हो जाएगी। चहचहाट अगर कहीं बची है तो केवल फुटपाथों पर, झुग्गी झोपड़ियों में, पक्षियों में। कवि राधेश्याम शुक्ल ने सही कहा है, लोग संगमरमर हुए, हृदय हुए इस्पात, बर्फ हुई संवेदना, खत्म हुई सब बात। बच्चों, आज का होमवर्क है गुम होता बचपन। विषय पर आप फीचर लिखेंगे। Thank you.